Hello viewers, welcome to Maa Amba recipe channel. मैं वनीता आज बनाने जा रही हूँ लच्छेदार रबड़ी। ये बनानी बहुत आसान होती है। हाँ, थोड़ी टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर होती है, पर इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूलिए। तो शुरू करें। रबड़ी के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो है four cup full cream milk, दो चम्मच चीनी, आधा चम्मच इलायची पाउडर और कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। ये आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं। और ये ड्राई फ्रूट्स का पाउडर है जो है दो चम्मच। इसे बनाने के लिए मैंने ड्राई फ्रूट्स को मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है और ये बन गए हैं। सबसे पहले दूध को एक वॉक में डालकर उबाल लेना है। दूध को उबालते हुए बीच-बीच में हिलाते रहें ताकि ये तले के साथ लगे ना। दूध में उबाल आ गया है और इसके ऊपर ये जो मलाई आई है इसे हमने किनारे पे लगा देना है और इसे फिर से वैसे ही पकाते रहना है ताकि और मलाई आए और उसे भी हमने किनारों पे ऐसे ही लगाते जाना है। दूध में फिर से मलाई आ गई है, उसे भी हम किनारे पे लगा लेंगे। ऐसा हमने तब तक करते रहना है जब तक दूध चार कप से एक कप ना रह जाए, यानी कि हमने जितना दूध लिया उसका वन फोर्थ क्वांटिटी ना रह जाए तब तक हमने ऐसे ही करते रहना है। अराउंड 20 मिनट पकाने के बाद ये दूध एक कप रह गया और ये काफी गाढ़ा हो गया है और मलाई भी काफी जमा हो गई है। तो अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम इसमें शुगर डालेंगे, इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और ड्राई फ्रूट्स पाउडर भी ऐड कर देंगे। अब चीनी के मिक्स होने तक हम इसको मिक्स करेंगे। जैसे ही चीनी मिक्स हो जाए हम ये बंद कर देंगे गैस और दूध को ठंडा होने देंगे। दूध के ठंडा होने के बाद हम ये मलाई इसमें डाल देंगे। अगर हम गर्म दूध में मलाई डालेंगे तो मलाई खराब हो जाएगी, तो इसलिए पहले दूध को हम ठंडा करेंगे। दूध थोड़ा ठंडा हो गया है, अब ये मलाई हम निकालकर इसमें मिक्स कर लेंगे।
दूध को आप ज़्यादा ठंडा मत कीजिए, यानी कि ज़्यादा देर तक मत पड़े रहने दीजिए। अगर ये ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो मलाई निकालनी मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए जब दूध थोड़ा सा ही ठंडा हो तभी आप इसकी मलाई निकाल लीजिए। ये मलाई को मैंने किनारों से निकाल लिया है और ये इसमें मिक्स कर दी है। और देखिए इसके कितने अच्छे लच्छे बन रहे हैं मलाई के, जो कि खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब मैं इसे बाउल में निकाल रही हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी रबड़ी बनी है। अब इसको हम ऊपर से गार्निश कर लेंगे। ये रबड़ी बनके रेडी है।